Hello everyone, welcome to Commerce Adda 24/7। My name is Aman Mehta. और बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं सर सीए कैसे बने, सीए के बारे में बता दो, सीए के लिए वीडियो बना दो। तो सीए के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो जिससे आपको पता चलेगा कि Eligibility क्राइटेरिया क्या है, आप किस तरह से CA Course में एंट्री ले, ले सकते हैं, क्या रूट्स होने वाले हैं। ठीक है, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, एंड तक देखिए और पूरा ऑथेंटिक आपको इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है, किस तरह से आप खुद चेक कर सकते हैं। ठीक है, एक शॉर्ट भी मैंने आपको इस चैनल पे दिया था, उसको जाकर देखना, उसमें पूरा फटाफट एक मिनट के अंदर सीए के बारे में बताया हुआ है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम करेंगे क्या, हम जाएँगे भाई गूगल के पास। ठीक है, गूगल पर जाके हम सर्च करेंगे ICAI। ठीक है, ये क्या है, ये institute of chartered accountant of India, यानी शॉर्ट फॉर्म में ICAI बोलते हैं। इसकी वेबसाइट आप, वेबसाइट आपको दिख जाएगी I C I dot O R G। अब यहाँ पर आपको देखो स्टूडेंट सेक्शन में जाना है ऑब्वियसली। ठीक, जैसे आपने इस पर क्लिक करा तो आपको चार्टर्ड Accountancy कोर्स पे क्लिक करना है बेटा। फिर ओल्ड स्कीम न्यू स्कीम का <clears throat> आपके पास ऑप्शन आएगा। आप भाई पुराने स्टूडेंट नहीं है, ओल्ड स्कीम में नहीं तो न्यू स्कीम में ही बात करेंगे हम। फिर यहाँ पे एक प्रोस्पेक्टस दिखेगा, इस पर क्लिक कर। प्रोस्पेक्टस के अंदर सारी जानकारी होती है, लेटेस्ट प्रोस्पेक्टस है या चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया का, ठीक है, CA Course के लिए। तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल करोगे बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी। अभी हमें Eligibility देखनी है ना, तो हम जाते हैं सीधे पेज नंबर 22 पे। तो यहाँ पे है education training at a glance. एक ही बार में आपको बता दिया किस तरह से आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन सकते हैं, क्या क्या रूट। ठीक है, आपको बहुत सारी हैरान कर देने वाली चीज़ें पता चलने वाली हैं इस क्लास में, इस सेशन में, जो शायद आपको पहले नहीं पता थी। सबसे पहली चीज़, साइंस, आर्ट्स, Commerce, कोई भी स्ट्रीम का स्टूडेंट हो वो ये कोर्स कर सकता है। ठीक, ट्वेल्थ के बाद ही ये कोर्स होता है तो हाँ, लेकिन एडमिशन आप ट्वेल्थ से पहले भी ले सकते हैं, ये बात शायद आपको नहीं पता होती। ठीक है, तो यहाँ पे दो रूट है। सबसे पहला है बेटा फाउंडेशन रूट। सीए के बेटा तीन लेवल होते हैं। सबसे पहले होता है फाउंडेशन, यानी इसका एंट्रेंस एग्जाम है ये। फिर बेटा इंटरमीडिएट, और उसके बाद आता है बेटा फाइनल्स। ठीक है, तो अभी शुरुआत तो हम कहाँ से कर रहे हैं बेटा, फाउंडेशन से। तो फाउंडेशन रूट है बेटा, इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कराना है सीए इंस्टीट्यूट पे जाकर के, वेबसाइट पे जाकर के आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं या इंस्टीट्यूट जाकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आप क्लास ट्वेल्थ, टेंथ पास होने के बाद ही एडमिशन करा सकते हैं, ज़रूरी नहीं आपको ट्वेल्थ पास ही होना हो। आप टेंथ पास होते ही एडमिशन ले सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं चार्टर्ड Accountancy कोर्स के लिए। ठीक, अब इसके बाद क्या होगा बेटा, इसके बाद आप एग्जाम नहीं दे पाएँगे। इसके बाद एग्जाम आप तब दे पाएँगे जब आपका ट्वेल्थ क्लियर हो जाएगा, साइंस Commerce आर्ट्स कोई भी हो जाए, ट्वेल्थ क्लियर हो जाएगा और आपने चार महीने की स्टडी करी होगी, यानी आपके रजिस्ट्रेशन में या आपके ट्वेल्थ पास होने में और सीए के एग्जाम में चार महीने का गैप होना चाहिए। तो लिखा eligible to appear in June या दिसंबर, साल में दो बार एग्जाम होते हैं बेटा, जून में दिसंबर में, तो आप अपीयर हो सकते हैं इस एग्जाम में। After completion of four months study period and after appearing in the class twelfth examination.
दो बातें हैं कि ट्वेल्थ क्लास भी पास हो जाए और चार महीने आपके स्टडी को भी हो जाए, यानी आपके जो पढ़ाई का आ, मतलब आपको चार महीने बाद ही एग्जाम दे पाओगे सीए फाउंडेशन का, ठीक है, ये रूट है। और जैसे ही आप ये पास कर जाते हो तो बेटा आप आगे बढ़ सकते हो, आप आगे बढ़ सकते हो। तो आप पास हो गए क्लास ट्वेल्थ और फाउंडेशन, अब आप जा सकते हो रजिस्ट्रेशन के लिए इंटरमीडिएट कोर्स में, यानी सेकंड लेवल, ठीक है। तो एंट्री मिल गई, अब आप सीए स्टूडेंट कहला रहे हो, ठीक है बेटा। तो इससे समझ में आता है कि आपको सीए फाउंडेशन में भी रजिस्ट्रेशन कराना है, फिर जब पास हो जाओगे तो बेटा सीए इंटरमीडिएट में भी रजिस्ट्रेशन कराना है, यानी बार बार हर लेवल पे आकर के आपको एडमिशन कराना होता है, ठीक है। तो एक तो ये रूट है, इंटरमीडिएट के बाद सेम हो जाएगा। तो सेकंड रूट समझते हैं तब तक। सेकंड रूट ये ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए नहीं है, ठीक है, ये ग्रेजुएट्स के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट्स के लिए, या फिर कोई सीएस कर रहा था या कोई सीए कर रहा था, सॉरी सीएमए कर रहा था, बाकी प्रोफेशनल कोर्सेज, या कोई बच्चा जो अभी मुझे देख रहा है वो क्लास ट्वेल्थ पास हो चुका है, अपने ग्रेजुएशन कर रहा है और फाइनल ईयर में है, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है फाइनल ईयर में, तो क्या कर सकता है? तो बेटा कॉमर्स ग्रेजुएट, चाहे कॉमर्स पोस्ट ग्रेजुएट की बात कर लें, उनके अगर 55% मार्क्स हैं ट्वेल्थ में, यहाँ पे देखो बेटा ट्वेल्थ की बात हो रही थी, यहाँ पे कोई भी परसेंटेज के बारे में नहीं बोला, भाई आप पास हो आप आ जाओ। लेकिन अगर आप ग्रेजुएट हो चुके हो तो आपके 55% मार्क्स होने चाहिए, तभी आपको डायरेक्ट एंट्री मिलेगी। ये फाउंडेशन रूट है बेटा, एक डायरेक्ट एंट्री रूट है जहां पे आपको सीए फाउंडेशन नहीं देना पड़ेगा, आप सीधे सीए इंटरमीडिएट के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन उसके लिए कंडीशन बोलिए, अगर आप कॉमर्स ग्रेजुएट हैं, यानी आपने ग्रेजुएशन करी है कॉमर्स के सब्जेक्ट्स में, तो आपके 55% स्कोर होना ही चाहिए ओवरऑल, ठीक है, चाहे पोस्ट ग्रेजुएशन हो चाहे अंडर ग्रेजुएशन हो, या फिर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट है अदर देन कॉमर्स, यानी कोई साइंस स्टूडेंट है उसने बीएससी करी है, किसी ने बीए करी है, यानी जो कॉमर्स के ग्रेजुएशन कोर्सेज नहीं होते, तो उन उस केस में बेटा आपके 60% होने ही चाहिए, ठीक है। फिर डायरेक्ट एंट्री रूट के अंदर दूसरा ऑप्शन इन्होंने दिया, pass the intermediate level examination of institute of cost accountant of India. बेटा सीएमए भी करते हैं बच्चे, ठीक है, तो उनके इंस्टीट्यूट का नाम है cost accountant of India, institute of cost accountant of India. तो अगर आपने उनका इंटरमीडिएट पास कर रखा है, उनका भी फाउंडेशन इंटरमीडिएट फाइनल होता है, तो आपने उनका फाउंडेशन भी क्लियर करा है, इंटरमीडिएट भी क्लियर करा है, तो बेटा आप हमारे इंटरमीडिएट में आ सकते हो, यानी चार्टर्ड Accountancy सीए के कोर्स के इंटरमीडिएट लेवल सेकंड लेवल पे आ सकते हो, ठीक है। या फिर आपने कंपनी सेक्रेटरी का कर रखा है, ठीक है, इंटरमीडिएट लेवल, ठीक है। चलो फिर अंडर ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट जो कि लास्ट ईयर में है, अपने फाइनल ईयर में अपने पीजी के, तो बेटा वो भी आ सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब जब ये काम हो जाएगा तो बेटा आपको आपके सीए कोर्स में एंट्री मिल गई।
ठीक है, तो या तो आपकी क्या कंडीशन पूरी हो बेटा, एक तो ये कंडीशन पूरी हो या फिर इसमें से दूसरे नंबर पे इन दोनों, इन तीनों में से कुछ एक हो। पहला फाउंडेशन रूट से, सीए फाउंडेशन रूट से अगर हम देखें तो आपकी ट्वेल्थ क्लियर है, फाउंडेशन क्लियर है, आ जाओ भाई रजिस्ट्रेशन करा लो। ठीक, फिर Commerce ग्रेजुएट हो चुके हो या नॉन Commerce ग्रेजुएट हो, या फिर आप सी ए, सी एम ए, कुछ सी एस और सी एम ए के इंटरमीडिएट लेवल पे हो चुके हो पास, या फिर आप फाइनल ईयर में हो, बेटा इनमें से कुछ भी हो, आप सीधे बेटा आप कहाँ आ सकते हो, सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन। ठीक है, तो ये एंट्री रूट है, ये eligibility क्राइटेरिया है किसका बेटा, सीए, आपके ca course का, जो बच्चे सीए करना चाहते हैं। उसके बाद जब बेटा आप इंटरमीडिएट पर आ जाओगे तो आगे का रास्ता इस चार्ट में आपको और बताया गया है। ठीक है, बेसिकली हम eligibility के बारे में डिस्कस करना चाहते थे तो eligibility तो हमने यहाँ पे बता दी है, उसके बाद आगे का रास्ता आपको रोड मैप बताया गया है। ठीक है, तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और इसके बारे में, ca course के बारे में या किसी और प्रोफेशनल कोर्स के बारे में अगर आपको जानना है तो कमेंट करके जरूर जाइए, उसके लिए आपको पक्का पक्का एक बहुत ही अच्छी डेडिकेटेड वीडियो मिलेगी। देखो यहाँ पे कोई भी घुमा फिरा के बात नहीं करिए, सीए इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे जाके आपको प्रोस्पेक्टस में से ही सारी चीज़ समझाएंगे। सीए में और कोई डाउट है कि सर हम क्या कितने सब्जेक्ट पढ़ते हैं, क्या क्या पढ़ते हैं, कैसे कैसे हम पढ़ सकते हैं, वो सारी चीज़ें बेटा आपको यहाँ पे वीडियो मिल जाएगी, कमेंट करके जरूर जाएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और सबको बताइए भाई कि ca course एक बहुत बेहतरीन कोर्स है और आपकी लाइफ को बहुत अच्छा कर सकता है। बस मेहनत चाहिए, लगन चाहिए और सब हो जाए। ठीक है, और आप लोगों का भी सपना होगा तो भाई अपना सपना है सीए बनना, तो लिख कर जाइए किस किस का सपना है। All the best.